रोज मुझे याद आता है लेकिन रोज मैं भूल जाता हूँ कि आज याद करकर और मैं आपसे एक प्रश्ण पुछना चाहता हूँ क्या आप सभी सुक्षाता में हो आप तो हमें कई बार शाता पूछते हैं लेकिन मुझे लग रहा है कि मुझे आपको सुक्षाता पूछना ज्रूरी है क्योंकि हमारे साधू जीवन के अंदर भगवान माविर स्वामी जी ने कहा कि साधू भगवन तो ने साधू जीवन में 22 प्रकार के परिशह सहन करने चाहिए भूग का दूख, खुशुदा का दूख, थंडी गर्मी वगरे 22 प्रकार के परिशह होते है और वो हमें सहन करने होते हैं, हमारे जीवन में साधू जीवन में सिर्फ 22 प्रकार के परिशह होते है लेकिन मैं आपको इसलिए शाता पुछना चाहता हूँ, कि आप संसारिक जीवन के अंदर संसार में रहते हैं और आपके जीवन में हमने जो देखा है, हमारे जीवन में हमारी लाइफ में सिर्फ 22 प्रकार के दुख होते हैं और इसलिए मैं आपको पुणा शाता पूछ रहा हूँ, क्या आप सभी सुक शाता में हो या तो दिन उखता है, रोज सुबह होती है, एक रोज नया टेंशन, एक रोज नई बात, एक रोज नया डिप्रेशन, एक रोज नई फर्याद, और इसी चक्कर में आप पूरे पी टमनाओं के बीच में आप पूरे पीस चुके हो, ना आपको शरीर का सुख है, ना मन का सुख है, ना आपको परिवार का सुख प्राप्त हो रहा है, ना आपको ना तो पैसे का सुख है, ना आपको कोई भोतिक सुख प्राप्त हुआ है, वो जो भी कुछ आप समझ रहे हो वो actually वो सुक नहीं है वो सुरिफ और सुरिफ सुक का ब्रह्म है और इसलिए जिस सुक के ब्रह्म को आपने सुक मान लिया है और इसलिए आप उस सुक के पीछे या सुक पाने के बाद भी आज भी आप वही के वही जैसे वो समुंदर का पानी होता है न समुंदर का वो पानी आप जितना भी पिएंगे जैसी आप प्यास बुझाने के लिए समुंदर का पानी पीते है लेकिन जैसे जैसे समुंदर का पानी पीते जाते है वैसे वैसे आपकी प्यास बढ़ते जाती है वज़ एक ही क्योंकि वो खारा समुंदर है वो खारा है तो आपकी प्यास कभी बूजी नहीं सकती है सांसार के जितने भी भूतिक सुख है ना ये सब भी खारा खारा ये समुंदर की तरह ये पूरा जहर है आप जितना उसके पीछे किमपाक का जो फॉल होता है ना किमपा का फॉल खाने में मधूर लगता है, खाने में वो बहुत स्वादिष्ट लगता है, खाने में बड़ा वो लिजचत उस फॉल के अंदर बड़ी लिजचत होती है, लेकिन वही फॉल खाने के बाद इंसान के शरिल के अंदर धीरे धीरे जहर व्याप्त हो जाता है, और एक समय ऐसा आता है कि वो तरब तरब के मरता है पहले शरुवात में प्रारंब में और वो फल बहुत मिठा लगता है लेकिन वही फल उस फल का जब फल जब मिलता है उसका असली फल है कि हम अंदर से हमारे पूरे शरीर के अंदर विश्व्यापत हो जाता है और आखिर में हमको तरब तरब के मरना पड़ता है संसार के जो विशे सुक जो होते है पाच इंदरियों के जो विशे सुक कहा जाते है ये सभी विशे सुक भी किम पाक के फल की तरह जहरीले होते है शरुवात में हमें आनंद देते है लेकिन वही फिर वापिस वही विशे कशाय के जो सुख होते हैं वही फिर हमें खाते हैं और कल के प्रवचन में हमने यही सुना था इंसान सबसे ज़्यादा किसको चाता है सबसे ज़्यादा वो समझता है कि नई पैसे में सुखे और इसलिए पेसे के लिए उसने खाना छोड़ दिया उसने सोचा नहीं नहीं पुत्र में सूखे और पुत्र के लिए उसने पेसा छोड़ दिया अरे नहीं पत्नी में सूखे और पत्नी के लिए उसने पुत्र को छोड़ दिया और आखिर में जब उसे लगा के नहीं, अब मैं भी फस चुका हूँ, कि अभी यहाँ पर तो बहुत बड़ी प्रॉब्लेम आ चुकी है, या तो मैं अपने आपको बचा सकता हूँ, या मेरी पत्नी को बचा सकता हूँ, तब वो यही करेगा, सबसे पहले वो अपने आपको बचाने की कोशिश करता है, मेरी आपके सबकी थियरी यही तो है, हम सिर्फ अपना देखते है, हम सिर्फ और सिर्फ हम अपनी जिन्दगी को हमने प्यारी बना के रखी है, नहीं, अगर प्रसंग आया तो मैं सबको छोड़ दूँगा, लेकिन मैं अपनी आप मेरी खुद क जिन्दगी में मेरी खुद की जान बचाने के लिए मैं कुछ भी करूँगा, यही तो हुआ है इस कोरोना ने, इस कोरोना ने, जो समझो कैंसर और कोरोना, इन दोनों के बीच में सबसे बड़ा फर्क क्या है, तो कैंसर, अगर कोई पेशन को कैंसर है, आपको पता चले कि निशिदार में किसी को कैंसर हो चुका है न, तो भी आप जाएंगे, आप फोन करेंगे, आप उसको मिलने के लिए जाएंगे, आप उसे शाता पुछेंगे, आप उसके सेवा चाकनी करेंगे, आपको उसके लिए हमदर्दी निर्मान होगी, लेकिन वही अगर आपको पता में नहीं आना आपको मेरे घर में नहीं आना आपको मेरे रूम में भी नहीं आना अगर एक ही घर में कुरिंटाइन भी रखा है ना तो भी हम उसके रूम में भी नहीं जाते उसको हमारे यहां हमारे रूम में आने भी नहीं देते हैं हम ऐसा बरताओ कर रहें कि जैसे वो अस काड़ो एने सहू कहे जाने जन्मियों जन्हों तो एकरे दिवस से वो आवशे इंसान मरने के बाद अपने खुद के ही घर में भले वो उसने खुद का घर है खुद के नाम का घर है फिर भी देखो इंसान मरने के बाद जो इना उसे सब ऐसे उसको बानते है और उसको उस घर में से निकाल देते हैं हकाल देते हैं 24 घंटे भी उस मुर्टक को उस शब को कोई घर में रखने को तयार नहीं है जिस परिवार को अपने अपने अपना माना था जिस परिवार को आपने परिवार के लिए अपने दिन रात एक किया था जिस परिवार के लिए अपने क्या क्य नहीं छोड़ा, खुन पसीना एक कर दिया, लेकिन वही परिवार वाले, जब आपके मरने के बाद, आपकी आखे जब बंध हो जाती है, जब आपको सबको 24 घंटे भी किसी को घर में रखने को तयार नहीं होते है, और आपको उस घर में से बाहर निकाल देते है, और इतना ही नहीं, उनको कितना डर होता है, देखिए, कि इंसान मरने के बाद ना, उसको बांध दिया जाता है, जब हम छोटे थे, और हमने ये सवाल हमारे पिताजी को पुछा था, कि पिताजी, इनको ये बांते को अब तो मर चुके है, मरने के बाद तो ना तो हिल सकते है, ना बोल सकते है, ना चल सकते है, ना उड़ सकते है, ना बैठ सकते है, ना आके खोल सकते है, ना सुन सकते है, कुछ भी तो नहीं कर सकते है, हम तो कहते हैं, हम तो कहते हैं, निश्चल रूप से वो ऐसे उसका शब पढ़ा हुआ है, तो ऐसी स्थिति के अंदर भी फिर उसको बांत तो पितर जी ने कहा कि देखो लोगों को डर होता है कई ये मुड़दा वापिस खड़ा न हो जाए बोलने न लगे कई वापिस ये अगर जाग गया वापिस जिन्दा हो गया तो अनर्त हो जाएगा लोग डर जाते है यानि आपको कितना डर है कई ये मुडदा वापिस जिन रे गया है और अगर सच में अगर वो हिलने लगा और अगर वो बैठ गया ओस समय आप क्या सूचेंगे बूध Past परीवार जन है अगर वो वापिस हो सकता है अगर प्रान जुट है na नावी के अंदर अगर रे गया है तो वापिस उसमें वह जान आ सकती है लिकिन फिर भी हम कितना डरते है कितना खोफ होता है हम सोचते कि अब नहीं अब ये मेरे काम का नहीं है जब इनसान को लगता कि अब मेरे काम का नहीं है न हम देखना कि अगर हमारी पैंसिल अगर पूरी हो चुकी है उसमें है नहीं नहीं पी नहीं है या उसका वो पुरा घिस चुका है हम पै प्रणा देते हैं जो चीज अगर हमको लगता कि इसका काम हो चुका है नियूस पेपर ले पढ़ते हैं जब नया नया नयूस पेपर आज दिन में आया कोई भी चोटी बड़ी कोई भी चीज हमारे हाथ में होती है जब उसका काम पूरा हो जाता है हम उसे फेकने में हम बड़े होश्यार हो चुके हैं हम बहुत एक्सपर्ट हो चुके हैं कि हमारा काम का नहीं है उसको फेक दो रिजट कर दो यही तो हमारी हालत हो गई है आज हमारे देखो पहले के जबाने में गाय बैल भैज यह सभी पशुपंकियों को पाला जाता था लेकिन जब आज की हालत देखो लगता है कि अब यह पशुपंक पूरे घर गाव गाव में देखो तो कितना यह परिशानी हो चुकी है कि जहाद कवा गववन्ष रस्ते पर आ चुका है आपको कभी कोई भैस देखने को नहीं मिलेगी रस्ते में आपको कभी कोई घोडा रस्ते में देखने को नहीं मिलेगा लेकिन आपको गाय बचड़ यह सब प्राणी आपको देखने को मिलेंगे क्यों पता है आपको क्योंकि चलो ठीक है कि इनसान इतना तो सोचता है कि वो गव माता है बाकि सब प्राणी इसलिए देखने को नहीं मिलते है क्योंकि जैसे उस में से रसकस निकल गया अब वो दूद नहीं देता है वो भैस तो आखीर उन सभी को कतल खाने में बेचा जाता है घोड़े भी गोड़ों को भी कतल खाना चल रहा है उन्ड के भी कतल खाने चलते हैं और गाय भेस बकरी ये सब के कतल खाने चल रहे हैं लेकिन फिर भी जो इंसार को थोड़ी भी बुद्धी है वो सोचदा कि नहीं ये और फिर वो भटकते भटकते कचरा खाके गंदा पाणी पीके प्लास्टिक खाके और आकी तडब तडब के और वो सब हमारी गव माता जिसको हम मा का दरजा देते हैं जिसके हम आरती उतारते हैं और जिसको हम 33 करोड दीवी देटों का निवास थल मानते हैं और ये सभी कम प्रोज कितने केसेस आते हैं रोज नय इने प्रक्रन आते हैं किसी ने गाय की पूछ काट ड़ी क्योंकि वो खेत के अंदर वो अनाज खाने को आई थी किसी ने गाय के आखे फोड़ दी तो किसी ने गाय के कान काट दिये किसी ने गाय के उपर ऐसिड फेक दिया कितने सारे केसे इंसान स्रिप और स्रिप यही सोचता है कि नई जो मेरे काम का नई उसे मरना है या उसे फेक देना है वो मेरे काम का नई मुझे नहीं चाहिए और देखो ये कुत्ती जो होते हैं ना कुत्ती जब वो अपने बच्चों को जन्मा देती है और वो कुत्ती भी अगर उस समय उसे खाना नहीं मिला पहले के जमाने के लोग कितने कितने उदार थे कितने दयावान थे वो देखते थे कि इस कुट्टी के अभी दिन भर चुके हैं और वो अभी बच्चे को जनम देगी तो उस कुट्टी के लिए गरम-गरम सीरा बनाते थे सीरा गरम-गरम उसके लिए भोजन बनाते थे नहीं तो अगर हम उसको खाना नहीं देंगे तो कि अगर उसे खाना डिलेवरी होने के बाद अगर उसे खाना नहीं मिला तो आकीर में वो भुग सेंड नहीं कर सकती है और वही कुट्टी अपने बच्चों को खा जाती है। और जो नागन होती है नागन वो भी जब अंडे देती है और एक गोल राउन करती है अपने पूछ से और अगर उस जब वो अंडे में से बच्चे निकलते हैं और जो बच्चा उस राउन को उस लक्षमान रिखा को पार कर दे और जो बाहर निकल जाते हैं तो उनको वो आगन वापिस खा जाती है जिस बच्चों के लिए हम इतना प्यार और हम कितना कितना वातसल्य भाव हम जताते हैं अकिर वही बच्चे जब लगता है कि हमारे सुख में पत्थर है तो उसका काटा निकालने भी हम तैयार हो जाते हैं मुंबई की बनी सत्य घटना रमेश और और ये दोनों पती-पत्नी उसमें रमेश जो था वो धर्मप्रिय था और जैसे संसार उनका आगे चलता गया उन्हें एक छोटा सा बच्चा हुआ उस बेटा होने के बाद और एक दिन वो उस रमा ने अपने पती से कहा कि स्वामिना आज हमारी एनिवर्सरी है तो चलो आ उस समय वो जो पत्नी थी रमा उसने कहा रहे बचा छोटा उसमें क्या फरक पड़ता है उसे क्या समझ में आता है नहीं मैंने कहा ना बच्चे छोटे है पिर भी आज उनमें भी एक समझदारी होती है अभी मन्यू कि मैं आपको बात बताता हूँ अभी मन्यू जब माता के गर्ब में था ना तब उसने चक्रव्यूक किस तरह से भेधना वो ग्जन उसको माता के गर्ब में थे तब उनको प्राप्त हुआ था बच्चे छोटे होते इसका मतलब यह नहीं नहीं समझ में नहीं आता हे सब उन्में समझ में आता है और इसलिए उस रमेश ने मना कर दिया तो रमेश तक तक हो गई घर में किटकिट हो गई और इसलिए घर शुरिकर चला गया चलो मैं एक राउन लगा कि आता हूं तबतक मेरी पत्ली शांत हो जाएगी ये समझ कर और उस रमा ने उस बेटे को देखा एक छोटा सा ननना मुनना बच्चा है और ताजा जन्मा हुआ बच्चा और उस बच्चे को देखकर हो सोचती है अभी से ये मेरे सुक में पत्थर डाल रहा है तो ऐसा बच्चा मुझे किस काम काम अभी तो जन्मा है छोटा है और मुझे वो सुख से वन्चित रख रहा है तो ऐसा बचा मुझे नहीं चाहिए और जो मा जिसको भगवान की उप्मा दी गई है और वो मा वो रमा और उस बच्चे को लेकर रसोडे में जाती है और रसुले में जाकर उसको हाथ में रखती है उसके आखों में से अंगारे बरस रहे कि आज इस बच्चे की वज़े से आज मेरे पती ने मुझे मना किया और वो मेरा पती मुझे पर गुसा हुआ नहीं चाहिए मुझे ये बच्चा और आवेश में आकर देखो उसने गैस चालू कर दिया और अपने छोटे से नन्ने मुने फूल जैसे कॉमल जैसे बच्चे को उसने गैस के उपर रख दिया और वो बच्चा फर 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 वो जल रहा है वो चिला रहा है कि मा मुझे बचाओ मा मुझे बचाओ वो बोल तो नहीं सकता है लेकिन उसके अंदर का जो आकरंद था उसके अंदर की जो एक मा के प्रतिक जो पुकार थी वो सुनने को तयारी नहीं है वो मा और वो मा मिटकर वो डाकर बन गई वो राक्षसी बन गई वो पिशाची बन गई कि जिसने अपने फूल जैसे कोमल बच्चे को स्रीफ अपने स्वार्थ के लिए मार दिया ये संसार है आपका ये संसार है क्या हम सुख और दुख की क्या व्यक्या कर रहे है समझ में नहीं आता है चलो हमको अपने आप को शांत करना है नए सुख में शांती में विश्व का नव निर्मान करना होगा और इसलिए आगे के प्रवश में हम सुनेंगे तब तक के लिए जैगरी राच, जै आदिनाथ, जै गुरु देव मुलो बरतमान का च्छा देवी आचाले बन दौलत सकत सुरिश्वजी महाराज की जै हो